नमस्कार, Total Health में आप सभी का स्वागत है। आज हम आपको हजार बार नमस्कार करेंगे क्योंकि ये Total Health का 500वां एपिसोड है।
जी हाँ, स्वागत है आपका Total Health के इस स्पेशल एपिसोड में। मैं हूं किरण भारद्वाज।
और हजार बार नमस्कार करने का अर्थ ये है कि 500 एपिसोड में हर कार्यक्रम में शुरू और आखिर में हम आपको नमस्कार कहते हैं, तो आज हजारवां नमस्कार आप तक और बार बार पहुंचेगा। एक बहुत ज़रूरी बात जो इस कार्यक्रम के माध्यम से निकल कर आई है वो ये कि स्वास्थ्य सेवाओं को लेकर और स्वास्थ्य के बारे में जागरूकता और जानकारी का जो स्तर है उसके बारे में हमेशा महसूस किया गया है कि उसे बहुत ज़्यादा बढ़ाने की ज़रूरत है। और इस कार्यक्रम के माध्यम से हमेशा हमने कोशिश की है कि स्वास्थ्य के ऐसे ही विषयों पर विशेषज्ञों के साथ बातचीत हो। आज Total Health में 500वां एपिसोड जब हम आपके साथ ये प्रसारित कर रहे हैं तो आप तक इन बातों का पहुंचना बहुत ज़रूरी है और हम भी ये समझना चाहेंगे विशेषज्ञों के ज़रिए कि हमारे देश में स्वास्थ्य सेवाओं की दशा क्या है, क्योंकि व्यक्ति जब बीमार पड़ता है या उसे आवश्यकता होती है स्वास्थ्य सेवा की तो बहुत से दावों और वादों के बावजूद उसका जो अनुभव होता है, बहुत बार उसे बड़ा दुख होता है ये देखकर कि अगर वो सरकारी अस्पताल की ओर जाता है तो उसे बहुत इंतजार करना पड़ता है। दूसरी तरफ अगर वो प्राइवेट अस्पताल का रुख करता है तो वहां अस्पताल की में जो इलाज का खर्च है वो और उसके साथ साथ एक विश्वसनीयता को लेकर जो प्रश्न उठ रहे हैं, आज ऐसे तमाम महत्वपूर्ण विषयों पर और क्या तैयारी है हमारी आने वाले दिनों के लिए, उस पर हम जरूर बात करेंगे।
जी हाँ, क्योंकि जैसा संजीव जी ने कहा कि अगर गवर्नमेंट हॉस्पिटल में जाना हो तो लंबी कतारों को लेकर जो मन में डर रहता है, रोगी ये भूल जाता है कि मैं ज़्यादा बीमार हूँ या फिर वहाँ पहुँचकर देर होने की वजह से जो तमाम मेरे परिवारजन हैं उनको कितनी समस्या हो जाएगी। वहीं अगर प्राइवेट हॉस्पिटल्स की बात करें तो उसको ये लगता है कि क्या वहाँ पर जेन्युइन एडवाइस मिलेगी या फिर कितना खर्च होगा। किस तरह से इन तमाम चीज़ों को कंट्रोल किया जा सकता है और किस तरह की तैयारी की जाए, क्या हमारी तैयारी है आने वाले समय में, जहां विशेषज्ञ ये कहते हैं कि तकरीबन हर बीमारी के केसेस बढ़ रहे हैं हमारे देश में। इस विषय पर विस्तार से बात करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में विशेषज्ञों का खास पैनल मौजूद है। तो आइए सबसे पहले उनका परिचय आपसे करा दें। हमारे साथ हैं Anuradha Gupta ji, additional secretary, mission director, national health mission से। हमारे साथ मौजूद हैं doctor Shakti Kumar Gupta, head hospital administration and MSRP centre, Akhil Bharatiya Ayurvigyan Sansthan से। Doctor M C Mishra, chief Jayaprakash Narayan apex trauma centre से, और doctor Ashok Seth, chairman Fortis Escorts heart institute से। आप सभी का स्वागत है।
तो आइए चर्चा की शुरुआत करते हैं, क्योंकि विषय ऐसा है, लोगों के मन में हमेशा ये बात रहती है कि अगर उनके परिवार में या वो खुद भी अगर बीमार पड़ते हैं तो उसके लिए जाएं कहाँ।
पास के किसी डॉक्टर के पास या किसी बड़े अस्पताल में। Dr. M C Mishra, आपसे ये सवाल पूछते हैं कि जब भी कोई व्यक्ति बीमार पड़ता है, स्वास्थ्य सेवाओं की जब बात आती है, इस वक्त क्या लगता है आपको, पूरा परिदृश्य क्या है, व्यक्ति कहाँ जाना ज़्यादा पसंद करता है, किसी बड़े अस्पताल में या फिर बात आ जाती है कि अफोर्डेबिलिटी?
बिल्कुल, ये बहुत महत्वपूर्ण सवाल है मेरे लिए भी। अगर मैं बीमार होता हूँ तो मैं सबसे जहन में यही आता है मैं कहाँ और किसको कंसल्ट करूँ। और ये किसी भी व्यक्ति के लिए, महिला या पुरुष, बच्चा या हमारे बुज़ुर्ग, सभी के लिए ये बहुत उपयुक्त सवाल है। और मैं समझता हूँ कि जब हम कहते हैं कहाँ जाएँ तो हम एक फ्रेज़ यूज़ करते हैं, क्लोजेस्ट अप्रोप्रिएट फैसिलिटी, वो हमको उपलब्ध होनी चाहिए। जैसे आप कहें मेट्रो से आप सफ़र करते हैं तो मेट्रो के लिए आपको कितना चलना पड़ेगा, बस सर्विस अगर आपको मुहैया कराई गई है तो कितना आपको चलना पड़ेगा। और इस बात पे डेवलप्ड देशों ने बहुत सोच समझ के बहुत सारे चीज़ों को अच्छा किया हुआ है कि आपको बहुत ज़्यादा चलना नहीं पड़े, because अगर कोई हेल्दी नहीं है तो वो नहीं चल सकते। तो इसी तरह से अस्पताल की भी बात आती है कि किसी भी हॉस्पिटल के लिए हम कहते हैं क्लोजेस्ट अप्रोप्रिएट फैसिलिटी, चाहे वो इलेक्टिव ओपिनियन के लिए जा रहे हों या इमरजेंसी में आ, जा रहे हों, तो सबसे।
हम्म
और इसमें मैं समझता हूँ कि अब कुछ आंकड़े हैं जो एक इंडिपेंडेंट सर्वे में आए कि रूरल पेशेंट्स को मोर देन फाइव किलोमीटर्स का डिस्टेंस कवर करना पड़ा before they could get some opinion. Urban में वो थोड़ा बेहतर है, लेकिन अभी भी it is far from satisfactory.
जी, ये भारत के आंकड़े हैं, पाँच किलोमीटर।
ये भारत के आंकड़े हैं, एक इंडिपेंडेंट सर्वे में, बड़ा रीसेंट सर्वे है ये 2013 का ही,
जी।
जी
जिसमें अर्बन और रूरल का कंपैरिजन किया उन्होंने, तो लगभग बहत्तर फीसदी लोग लोगों को पाँच किलोमीटर से ज़्यादा चलना पड़ा।
जी।
अर्बन में ये आंकड़ा कम है, लेकिन है, यहाँ पे भी डिस्टेंस है, लेकिन वो डिस्टेंस हो सकता है विलिंगली हो कि भाई मैं मैंने AIIMS में ही जाना है या मैंने किसी फोर्टिस में ही जाना है या किसी और हॉस्पिटल में जाना है।
हम्म हम्म जी।
तो अब लोग यहाँ से गुड़गांव भी जाते हैं इलाज कराने और गुड़गांव से दिल्ली आते हैं, तो वो एक आई थिंक स्वयं एक लोग निर्णय लेते हैं इस बात पे कि कहाँ जा सकते हैं।
हम्म
और उसमें नेचुरली एक्सेसिबिलिटी हेल्थ केयर के लिए एक बहुत बड़ा इश्यू है।
जी
बहुत महत्वपूर्ण बात डॉक्टर मिश्रा आपने कही है। अनुराधा जी आपसे जानना चाहेंगे, ये जो पॉइंट डॉक्टर मिश्रा ने उठा दिया है कि क्लोजेस्ट पॉसिबल फैसिलिटी, कि मैं क्यों ना अपने घर के आसपास ही अगर कोई बीमारी होती है तो चला जाऊं या चली जाऊं, क्योंकि उसके अंदर कहीं ना कहीं व्यक्ति को ये लगता है कि चाहे जो भी कहिए जो बेस्ट हॉस्पिटल है वो दिल्ली में ही है, तो मैं सबसे पहले दिल्ली ही जाऊंगा। क्या कहना चाहेंगे आप?
देखिए, एक तो मैं ये कहना चाहती हूँ कि जब आप हेल्थ की बात करते हैं तो health is not just about curative services, कि अगर आदमी बीमार पड़ गया या उसको कोई डॉक्टर की ज़रूरत है, उसको अस्पताल की ज़रूरत है, टर्शरी केयर जिसको हम कहते हैं, ऑपरेशन की ज़रूरत है, बड़े अस्पताल में आना है।
हम्म
जो हेल्थ है, basically health is about prevention. अगर हमारा जो हेल्थ का चैलेंज ये है कि हम किस तरीके से ये कोशिश करें कि बीमारी कम हो, जिन बीमारियों से बच सकती है हमारी पॉपुलेशन उससे बचा जाए, आ, हमारे जो हेल्दी लाइफस्टाइल्स हैं वो प्रमोट हों, जो रिस्क फैक्टर्स हैं उनके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी लोगों को हो, ताकि वो खुद अपनी हेल्थ के एजेंट्स बने, उनकी जो डिपेंडेंस है वो हॉस्पिटल्स पे कम हो और वो खुद जिम्मेवारी लें अपनी एक अच्छी हेल्थ की। एक तो ये बहुत बड़ा मुद्दा मेरे हिसाब से हमारे देश में है जिस पे बहुत ज़्यादा ध्यान नहीं दिया गया है।
जी।
दूसरी बात है ये डिस्टेंस की। अब मैं आपको ये कहूँ कि हमारी जो अब सोच है पब्लिक हेल्थ के अंदर वो ये है कि पहले हुआ करता था पॉपुलेशन बेस्ड, कि एक जो आपका सब सेंटर है वो पाँच हज़ार पॉपुलेशन पे है, प्राइमरी हेल्थ सेंटर जो है वो आपका तीस हज़ार पे है। अब सोच बदली है बिकॉज आपके पास ऐसे एरियाज़ हैं जो हिली एरियाज़ हैं, बहुत डिफ़िकल्ट एरियाज़ हैं। अब हम ये कहते हैं टाइम टू केयर अप्रोच, जिसकी आप बात कर रही हैं कि आधे घंटे के अंदर अंदर उसको ज़रूर कुछ न कुछ फैसिलिटी मुहैया होनी चाहिए। और जब हम किसी सर्वे की बात करते हैं तो हमें एक बात ध्यान में रखनी पड़ेगी कि वो एक नेशनल एवरेज है, ठीक है, कि पाँच पाँच किलोमीटर से कम या ज़्यादा।
जी।
लेकिन जो हमारा सबसे बड़ा चैलेंज है वो देश के उन भागों में है जहां आपकी सबसे ज़्यादा अंडर प्रिविलेज पॉपुलेशन रह रही है। तो आप जाइए फॉरेस्टेड एरियाज़ में छत्तीसगढ़ के, या ट्राइबल पॉपुलेशंस में, या राजस्थान के ट्राइबल एरियाज़ में, या जो स्नो जो बाउंड एरियाज़ हैं, बहुत मुश्किल इलाके हैं, वहाँ पे लोगों को कितने कितने घंटे दूर जाना पड़ रहा है। तो मेरा मैं जो एक बात उठा रही हूँ वो ये है कि कई बार जो एवरेजेस होती हैं ना, वो they can mask a lot of inequities.
जी।
लेकिन अब बेसिक मुद्दा ये है कि लोग अपनी सेहत का ख्याल रखें, हम किस तरीके से हेल्दी लाइफस्टाइल्स को प्रमोट करें, और जहाँ ज़रूरत हो सर्विसेज की वहाँ आधे घंटे के अंदर अंदर लोगों को एक पुख्ता जो हेल्थ सिस्टम है उसके ऊपर एक्सेस होना बहुत ज़रूरी है।
जी। Dr. Ashok Seth, अगला सवाल आपको जा रहा है, वो ये कि ये जो बात निकल कर आई है अभी कि कहीं नज़दीक में ही कोई स्वास्थ्य सेवा उपलब्ध हो, अगर हम पूरे देश की बात करें, प्राइवेट सेक्टर ने बहुत बड़ा काम किया है कि वो स्वास्थ्य सेवाएं जो देश में दी जा रही हैं उसका एक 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 बड़ा हिस्सा उसमें वो अपना योगदान दे रहा है, लेकिन वहाँ तक कितने लोग पहुँच पाते हैं? हालांकि ये बात अलग है कि आजकल प्राइवेट अस्पतालों में भी इतनी भीड़ लगती है कि वहाँ भी बहुत इंतज़ार करना पड़ता है। क्या ये जो सब कुछ है वहाँ पर बिल्कुल ठीक ठाक है?
आई थिंक पहली बात तो मैं ये कहूँगा और बहुत सोचने की बात है हेल्थ केयर के बारे में कि अनफॉर्चुनेटली जब हम कॉलेज में भी पढ़ते थे तो उस वक्त भी पढ़ाया जाता था कि एक ऑस्ट्रेलिया हिंदुस्तान में हर साल ऐड ऑन हो जाता है। मतलब सोचिए कि एक ऑस्ट्रेलिया की पॉपुलेशन ऐड हो जाती है, 1.2 बिलियन। अगर यही हेल्थ केयर की स्ट्रक्चरिंग शुरू से एक इस तरह से होती कि हम एक डिलीवरी मॉडल पे बिलीव करते तो आज हमें ये दिन नहीं देखना पड़ता।
जी।
हम्म
और जो भी अभी भी जितनी भी इनिशिएटिव्स आ रही हैं, small, too little, too late, चाहे हम वो यूनिवर्सल हेल्थ कहें, वो पाइप ड्रीम है, रियलिटी तो इस हिंदुस्तान में 1.2 बिलियन लोगों के साथ नहीं हो सकती। जब हम प्राइवेट हेल्थ केयर की बात करते हैं तो बड़ी अम्यूजिंग बात आती है, और मैं सहमत बिल्कुल नहीं हूं कि हम कहें कि सिर्फ प्रिवेंशन का ही मुद्दा रह गया। इतनी ज़्यादा जो डिजीज़ प्रोसेसेस हैं इस देश में, चाहे वो किसी वर्ग में ले लें, इन्फेक्शन है, डायरिया है, डिसेंट्री है, मलेरिया है, चाहे वो लें, और एक तरफ ले लें, क्या उसको हक नहीं है जिसका लिवर फेलियर हो रहा है और उसका लिवर ट्रांसप्लांट होना, उसकी भी मौत, उसकी भी ज़िंदगी वही है। सो, हमें तो डील करना है जो प्रेजेंट सर्कमस्टांसेस हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि प्रिवेंशन ज़रूर हो, सो that आज से 20 साल बाद हमको ये दिन देखने को ना मिले।
जी।
बट जो हेल्थ केयर डिलीवरी है वो इस आ, अपने गार में नहीं छुप सकती, न ही चाहे वो गवर्नमेंट हो या प्राइवेट हो, ये इसके पीछे नहीं छुप सकती कि अब हम तो प्रिवेंशन की बात करेंगे, ट्रीटमेंट तो अब क्या करें, क्योंकि किसी की तो हो ही नहीं सकती है, बड़ी महंगी हो गई है।
हम्म जी। प्रेजेंट से स्टार्ट किया जाए।
प्रेजेंट से स्टार्ट करके, क्योंकि ये तो हम लेट हैं, बहुत लेट हैं।
हम्म जी।
यही मुद्दे मुद्दे अगर हम 25 साल 30 साल पहले बात कर रहे होते तो शायद ये न होते।
हम्म
So I think everybody has to take the responsibility, चाहे वो गवर्नमेंट हो चाहे प्राइवेट सेक्टर हो।
जी।
पर एक बात समझने की है, बहुत इंपॉर्टेंट, हमेशा जब भी प्राइवेट सेक्टर की बात की जाती है तो वो एक ब्लैक शीप सा, एक गिल्ट फीलिंग के साथ होती है। पर आप खुद सोचिए कि हिंदुस्तान में प्राइवेट सेक्टर, वो प्राइवेट प्रैक्टिशनर भी तो after after all private sector है। जो गली के एंड में जो डॉक्टर बैठा था, जिसपे हमने एज अ चाइल्ड हमने दिखा हमें दिखाया गया, वो भी तो प्राइवेट सेक्टर था। Private sector is delivering a lot, और वो चाहे वो नर्सिंग होम्स, छोटे शहरों में नर्सिंग होम्स या प्राइवेट प्रैक्टिशनर के जरिए हो, या बड़े शहरों में टर्शरी सेंटर्स आ गए हैं, इसके जरिए डिलीवर हो रहा है। और ये क्यों आया है, ये भी सोचने की बात है। Why did it not flourish in England? England में क्यों नहीं हुआ? इसलिए कि ये डेफिशिएंसी ऑफ सर्विसेज थी गवर्नमेंट की। अगर गवर्नमेंट अपने आप को नहीं मीट कर सकी तो प्राइवेट सेक्टर ने वो गैप फिल इन किया,
अच्छा,
जी।
बिल्कुल
सो that लोगों को फायदा दे सके। एडवांसमेंट, साइंस, टेक्नोलॉजी सबकी इसी के थ्रू आई।
जी।
जी।